तो आज का जो वीडियो है बहुत ही इपोटेंट वीडियो होने वाला है जिनको तिरकोड मिती में जैसे जिनको निकालने में प्रोबलम होता है बस इस वीडियो को देख लेंगे तो आज के बाद आप लोगो कभी भी कोई दिकत होगा ही नहीं हम जब क्लाश 12 के बच्चे को पढ़ाते हैं तो बहुत सारे बच्चे को वहाँ भी प्रोबलम फेश करना होता है जो इलेबेंट में हैं उनको भी दिकत होता है मैं आपसे यह सजेक्ट करूँगा कि आप कमपर करते हो लेकिन इस फर्मूला को जैसे आप लोग पाइस्ताने लगते हो यार फर्मूला सही हो जाता फर्मूला याद हो जाता तो फिर हमें कुछ सुचना नहीं पड़ता तो बस आप सही जगा पर आ चुके हो इस वीडियो को अन तक देख लिजिएगा 100% आज के बाद आप पूरे लाइफ में नहीं भूल पाओगे अपने फ्रेंट सरकल में भी अपने दोस्त में भाई बाई जो भी होंगे उनको भी बताईएगा तो आपको बहुत बहुत धने बाद बुलेंगो ठीके चलिए स्टार्ट करते हैं ध्यान से बस वीडियो को देखिएगा पेस एक फिगर ध्यान से देखिएगा सबको चातु धांच तो बनाने आ रही होगा थिके सबको आता भी होगा यह होता है पक्नेट देर और यह होता है y और यह होता है y सबको पता है यहाँ पर मुल बिंदु 00 होता है और और जिन होता है फिक है इधर जाएंगे तो plus इधर जाएंगे तो minus यह सब तो पता है 10 class में पड़े हो यहाँ परोचीजी नहीं पड़ना है ठीक है बस आपके याद रखना है यह पुरत्थम चतुर्थांस होगा ठीक है तो पुरत्थम ऐसे लेख रहता है समझेगा यह फर्ष्ट हुआ और यह सेकेंड हुआ भ्यान देजिएगा इस फिगर पर ही साना चीज़ है यह ठर्ड हुआ और यह फोर्थ हो गया ठीक है इन चतुर्थांस में क्या होता है एक ट्रिक समझें यहाँ पर फर्ष्ट में होता है और फर्ष्ट में क्या होता है और सेकेंड में फर्स्ट, सेकेंड अस्कूल, यहाँ पर स्थर्ड में टू, और फोर्थ में कॉलेज, यानि आल अस्कूल टू कॉलेज, बाकी टीचर अपने हिसाब से कुछ ना कुछ लिखते रहते हैं, उससे मतलब नहीं है, हम लोगों किसी एक ट्रिक से सिख जाना है, ठीक है तो all a school to college, आपको सबसे पहले एक चतुर्थांस मन में बनाने आना चाहिए, मन में भी याद बनाना चाहिए कि all a school to college, क्योंकि all a school से ही college रो जाते हैं, इसलिए हम लिए है all a school to college, ठीक है, समझ में आरे बाते, अब चलिए, अब इस all का मतलब क्या है, अस्कूल का मतलब क्य है, two का मतलब क्या है, and college का मतलब क्या है, इसको समझते हैं, धीरे-धीरे चलेंगे, 100% बाते समाझ में आईगे, patience बनाये रखिए, सारा चीज़ समझा कर रहे हैं, बेजेंगे आप लोगो, all का मतलब होता है, तिरकोडमित्ती निस्पतिया जो होती है, छे होता है, sign, cost, 10, cose इस फर्ष्ट चतुर्थांस में, जो भी हमारा आएगा, sign, cost, 10, cosec, 1, cot, वो हमेशा का हमेशा क्या होगा, positive होगा, all मतलब, all positive, यानि हमेशा का हमेशा इसमें जो भी आएगा, वो plus ही कर देगा, minus कि उसमें कोई गंजायसी नहीं है, कि फर्ष्ट में वो आए और minus हो जाए, नहीं, all यानि all plus होगा, याद हो गया, दूसरा अस्कूल, अस्कूल का मतलब होता है, याद करने का trick है, इस से क्या होता है, इस ले जो होता है, इस साइन होता है, इस से क्या होता है, साइन, और साइन का उल्टा क्या होता है, कॉसिक, साइन का उल्टा, कॉसिक, यह जो साइ समझे रहे तको यह six निस्पतिया first quadrant में प्रतभम summer प्लस प्लस होगा एंड यह उसकूल का मतलब और फॉर्ष्ट को पकड़ेंगे, यह से ले यह होता है साइन साइन का उल्टा कॉसेक ता नहीं साइन प्लस तू माइनस यानी बाकि बच जायेगा को स्ट कॉट टैन यह माइनस हो जाएगा सेकिट में जो मतल कॉसेक आएगा आगा terminus अब आगे आते हैं n इति i say t suali house n और pertे न का उल्टा क्या ओंता है बाधी साब कोट तो टेन और कॉट जो होंगे यह प्लॉस होंगे अब बाकि सब क्या होंगे तो red कौईडिएट में कृत्य चातुर्थ हांस में टैन और कॉड पोजेटिव बाकि सम निगेटिव समझना गया फोर्थ कोईडिएट में याता है कॉलेज सी सी मतलब कौस और कोस का उल्टा क्या होता है सिक और कौस का उल्टा को टॉ पलोग। ओर पलॉठ होगा सर्फ हो वॉर्ण। औहुल मैंस होगा और लेंस होगा सकली twists कोटनोफ इस समझी समय को और इस उन प्लॉठ होगा बाफी सब बढ़के बढ़़एगा अभी तो बहुत मजा आएगा इसको पढ़ने में बस ध्यान से चलिएगा एक चीज अच्छे से समझिए फिर अपने पर लागू करिए आप कभी नहीं भूल पाओगे ठीक है तो चलिए हमें पता चल गया कि अगा यकितना डिगरी हो गया नभब्य दिगरी यानि zero से नभब्य नभब्य यानि zero से नभब्य किस कौाइडिaxter में जाएगा 0 से 90 डिग्री फर्ष्ट क्वाइडिnaire में जाएगा प्रत्थम चतुर। रांज में जाएगा 0 से लेका 90 डिग्री प्रत्थम चतुर्थांज में आएगा आपका अब देखो जैसे मालो 0 से बड़ा कुण रहेगा और 90 से छोटा रहेगा, तो 1st में ही रहेगा, 0 से बाड़ा, 90 से छोटा, तो 1st में ही रहेगा, पहचान ने आएगा ना, अब एक बात बताएगे, जदी 89 यानि 89 डिगरी का कोण है, तो किस चतुर्थांस में जाएगा, 1st में की 2nd में की 3rd में की 4 में, आप कोगे सर जी कैसी बात कर रहे हो, 1st में रहेगा, क्योंकि 89 डिगरी है, 90 से छोटा है, और 0 से बड़ा है, तो 1st में, बिल्कुल सही, जदी मालो कि 90 से बड़ा कोण हो जाएगे, तब क्या करोगे, मालो कि आपका 110 डिगरी का कोण बना रहा है, तो आपको तो पता है कि जो 1st में 0 से 90 ही हो सकत है, 0 से लेकर 90 तेक्स हो सकता है, अब 110 डिगरी का कोण मिलका था, कहां जाएंगे, अगले में चल जाएंगे, यह क्या करेगा, ऐसे जाएगा, अगले में, बढ़ जाएगा, अगले में जैसे हमने आया, इसमें क्या होता है, 90 पलस थीटा, 90 से जो बड़ा होगा, वो सिकें क्वाइणेट में चला जाएगा, लेकिन सेकेंड क्वाइणेट का भी मान कुछ रखता है, यहाँ से गता, यहाँ से ISMA 182, यहाँ से गता, ќो होगा,byं फश्ट और 90 से बढ़ा होगा तो सेकेंड में लेकिन मालों कि 180 से तक तो वो सेकेंड पचार है अपने आप में उसको निगल जा रहा है लेकिन जैसे 180 से बढ़ा होगा यानि जैसे 180 से बढ़ा होगा किस कोईडिनेट में जाएगा थर्ड में चला जाएगा तो यहां से फिर भागते भागते आएगा किसमें आजाएगा इसमें यानि अगले कोईनेट में जाएगे तो थर्ड कोईनेट में 180 पलस ठीटा भी होगा और साथ में 90 180 या 90 270 तक यानि 270 माइनस ठीटा तक कि थर्ड अपने आप में पचा पाएगा यानि थर्ड कोईनेट में 270 से छोटा और 180 स से बाड़ा तक अपने आप में रख लेगा फ़र्षट में क्या था जीरो से बाड़ा 90 से छूटा तक अपने आप में रख सकता है खा सकता है का सकता है 5 पाचा सकता है निगल सकता है by क्या करेगा 90 से बाड़ा एक सवासी छोटा के बीच में रख सकता है और ठाड में एक सवासी से बाड़ा दूसो सतर से छोटा तक रख सकता है कोई दिकत नहीं अब जैसे मालो तो 270 से बड़ा हो जाएगा तो 270 से जैसे बड़ा होगा तो अगले में चला जाएगा क्या होगा 270 प्लस ठीटा 270 प्लस ठीटा रखेगा और साथ में साथ में अगला जब जाएंगे 360 माइनस ठीटा तक पचा पाएगा जो था कोडिनेट जो है वो 270 प्लस ठीटा यहने 270 से बड़ा और 360 से छोटा फोर्थ कोडिनेट रख सकता है समझ में आगया बात अब महलों कि 360 से ज्यादा हो जाए तो 360 से ज्यादा हो जाएगा तो प्रथम चतुधांस में यहनि प्रथम चतुधांस में 360 से क्या हो जाएगा 360 प्लस ठीटा भी हो जाएगा यह मालो 360 हुआ फिर इसमें नबे जोड़ेंगे वहां तक जाएगा फिर ऐसे चलते रहेगा तो आपको बस यहां तक पहले कंप्लेट करो 360 मनस ठीटा तक और इसमें आपकम आपने अपने खुद से समझ जाओगा आगे क्या बोगा समझ में समझ गया है यह बाते किलियर है ना अब अब बातें किलियर हो गई तो फिर आपको हमको बताने क्या जूरत है समझ गए सबसे सीख गए यह सिखे ना हम आपको सबसे पहले बता है कि all a school to college all का मतलब होता है प्लस प्लस अभी इसका मतलब समझाएंगे कहां परीज है और अब किसमें क्या होता है कितने डिगरी यह समझ में आ गई बात है बहुत अचाहा अब आगे बढ़ते हैं अब आगे क्या बढ़ेंगे हम आपको यह बताएंगे कि फर्मूला कैसे लिकालते हैं ठीक है आईए तो आप पहले एक ट्रीक याद कर लिजिए दिख रहा है ना ट् जैसे आप पढ़े हैं न भी तक कि साइन नबे माइनस साइन नबे माइनस ठीटा क्या पढ़े हैं साइन नबे माइनस ठीटा अभी तक आप लोग रट रट के याद कर रहे होंगे कि साइन नबे माइनस ठीटा जो होता है वो होता है को ठीटा लेकिन इस वीडियो में आप प्रूब हो जाए कैसे कोस्ट ठीट ही हो सकता है इन शुतरों के द्वारा प्रूब होने वाला है। सेटा लेकिन कैसे बताने के लिए एक छूटा सा टॉपिक बुले हैं एक छोटा सा अपना टाइम निका लिए और यहां धीजिए ध्यान दिजिएगा त्रीकोड मीती अनुपात क्या होगा त्रीकोड मीती अनुपात त्रीकोड मीती अनुपात ठीकेत इस फर्मूला को हमेशा याद रखिएगा कि जदी तिरकोड मीती अनुपात तिरकोड मीती अनुपात ठीक है तिरकोड मीती अनुपात तिरकोड मीती अनुपात 90 इन्टु एन पलस माइनस ठीटा इससे याद रखिएगा इससे अब हटा देते हैं इसके कोई जूरुत है नहीं अभी इसको हटा देते हैं ठीक है पलस माइनस ठीटा यह चीज याद रखिएगा बहुत ही पॉटेंट है यदि तिरकोड मीती अनुपात इंटु 90 इंटु एन पलस माइनस ठीटा हो तो क्या होता है जब एन कामान बिसम हो जब एन कामान क्या हो बिसम हो तो जब एन कामान बिसम हो तो तिरकोडमीती अनुपात चेंज होगा यानी बदलेगा प्रजगर नहीं है यही पर हम बढ़ा करके लिख लिए ठीके याद रखिएगा जदि तिरकोडमीती अनुपात आपको बात समझ में नहीं आ रहागा तो टेंसनलिजी समझाएंगे अभी जब अन कमान सम होगा तो चेंज नहीं होगा ठीके अब हम सम भी सम कर रहे हैं कि जब भी सम होगा तो चेंज होगा यह हम कहना क्या चाहें तो ध्यान से सुनिएगा सारी बात समझ में आएंगे अभी तक जो यह चीज बताये थे ना उसी का इउज है तो हम क्या करते यह जो लिखा हुआ है इसको बढ़ा करके हम इधर कर देते हैं यह ठार्ड कवाडिनेट है क्योंकि अधटाएंगे और इसको टी से टू बोलते हैं जो कि होता है टैन और काट इसमें क्या होता है 180 यह पता दे कि इसमें पलस पलस होता है 10 और कॉट और इसमें होता 180 पलस ठीटा और दूसरा 70 माइनस ठीटा होता है अब इन चीज को हम क्या करते हैं हटा देते हैं ताकि आगे पढ़ाने में जगा होगी हम लोगा ठीक है किसको अटा देगा तो फिर समझ में नहीं आएगा बाती आप लोग पहले से लिखे होंगे बहुत अच्छा ठीक है अब देखो अब इसका हम यूज करेंगे यह जो टायप 1 लिखिएगा टायप але ये फर्मूलब कैसा निकलेगा टाइब बाई टाइप करके चारों का बताएंगे ठीक है तो सबसे वहले तो सिंपल है टाइफ या साइब 2 सबसे करेंगे कि 90 माइनश थीटा किस कौडिनेट में होता है जीरो से लोकर 19 समय होता है आल पोजेटीव यानि हमेशा यह पोजेटीव लेकर आएगा तो देखो यह पोजेटीव होता है इसी के वज़ासे और साथ में भी चेक करेंगे कि साइन से को साखे कैसे हो गया तो यहां पर फर्मुला है ज़ित तिरकोडमीती अनुपाद 90 90 इन प्लस ठीटा रहे जब यहां एण का मान बी सम हो तो तिरकोडमीती अनुपाद चेंज होगा यहां जब यहां एन का मान बी सम हो जाएगा तो जो तिरकोडमीती अनुपाद होगा क्वा ओगा जाये मांनाते देखका है एक का गया एक क्या है विष्खान ऐसंग्याद तक साइम के नहीं से टोıs अहीं आपको पुरूब बता दिए बताए ना, चलो, ए तो त्रेंथ क्लास होला है आपको याद होगा, हम डिरेक्ट ही लिख देते हैं आगे कि जो 90 पुलस ठीटा एक वसी मैनस ठीटा है उसमें दिक्कत होती है, वो हम आगे जल्द जल्दी बढ़ते हैं इसको जल्दी लिख लेते हैं, आप लोग भी मेरे साहन ठीटा म 맡लब करना और अबया होगा कोत थीटा कॉर्ट नभे-स थीटा तेन थीटा और सेख नभे-स थीटा कि तो शेए हो गया उना यह तो आपको यादी ही होगा टाईप one में और आता है центनीग भी ऑम्हेश करें करें दो नहीं बस इतना ही आता है टाइप ओवन में यहीं सिर्फ छे होता है आप लोग के याद हो गया ना कोई दिकत नहीं आगे बढ़ते हैं अब हम चलते हैं टाइप टाइप टू में दोग मिलेगा देखो एक तो नवे पलस ठीटा मिलेगा और 180 माइनस ठीटा मिलेगा दो फर्मूला ने छिए दूनी 12 हो जाएगा आइए देखते हैं पहले नवे पलस ओला कि जब साइन नवे अब पलस ठीटा रहेगा साइन नवे पलस ठीटा रहेगा तो क्या होगा साइन नवे माइनस ठीटा कॉस्ट नवे माइनस ठीटा है सब तो आपको पता है टेंथ कलास से ही लेकिन जब साइन नवे पलस ठीटा रहेगा तो क्या लिखोगे तो देखो नवे में पहले ह कितना से गुना करा सकते हैं इसको हम तोड़ सकते हैं नब्य गुना एक यानि नब्य ही होगा एक से इसमें गुना करा सकते हैं इस फर्मॉला पर लाने के लिए किसी भी किसी भी तिर्कुमित्य अनुपाद को इसमें convert करना ही होगा ठीक है 90 into n में तो 90 को एक से गुण्या करा दें कोई फार्ग भी नहीं पड़ा तो अब हम चेक करेंगे कि जो 90 प्लस है 90 प्लस यानि 90 से अधिकोला किस में जाता है 90 ठीटा किस में जाता है तो सेकेंड कोईनिट में किस में जाता है सेकेंड में सेकेंड में क्या होता है साइन अकॉसेक प्लस अब बाकी सब माइनस होता है पता है जब B SUM रहेगा तो Change होगा तो B SUM है तो SINE को क्या हो जाएगा CAUS हो जाएगा और THETA है तो THETA अब यहां PLUS होगा कि माइनस प्लास होगा क्यों क्योंकि 90 फ्लस ठीटा जो स्च कोर्डिनेंट में और साई । theft में अगला देखो इसका कोस 90 फ्लस सबसे पहले चेख क्या करेंगे कि 90 एंटुए 6 प्लस में अगला देखो इसका क्सफ नबिखक क्या करेंगे सबसे पहले एक सम संक्या कि बिसम संक्या बिसम संक्या जब बिसम है तो तिरकोडमित्य अनुपाद क्या होगा चेंज होगा तो कॉस का क्या हो जाएगा साइन हो जाएगा साइन ठीटा लेकिन यह चेक करेंगे नबे पलस ठीटा किस क्वाडिनेट में है बाई सेकेंड क्वाडिनेट में cos जो है क्या होता है minus क्योंकि sin cos 1 plus होता है बाकि जो भी आएगा minus यहां पर लग जाएगा minus यानि cos 90 plus theta होता है minus sin theta ऐसा ही अगला देखो 10 90 plus theta क्या होगा 90 में एक से गुना कर देंगे एक क्या है बी समसेंख्याते change होगा बी समाएगा इनका मानत चेंज तो 10 क्या हो जाएगा कॉट में change हो जाएगा कॉट theta हो जाएगा और देखो 90 plus theta किस coordinate में second में second में 90 plus theta क्या होता है sin across plus बाकि सब माइनस यह भी क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा अगला कॉट 90 plus theta यहां पर 90 में एक से गुना कर देंगे क्या होगा बी सम है न चेंज होगा यह हो जाएगा 10 theta अब देखो यह first coordinate में की second में 90 plus theta second में होता है plus होता है बस sin across बाकि सब माइनस इसमें भी माइनस लग गया अगला देखो सेक के सेक 90 minus theta plus theta यह देखो 90 में एक से गुना करा देंगे एक क्या है बी सम सेक क्या हो जाएगा कॉसेक में चेंज हो जाएगा क्योंकि जब बी सम रहता है तो चेंज होता है तिरकोड मित्य अनुपाद अगला कॉसेक नबे प्लस theta किस सब्सक्राइब कोई फर्क नहीं पड़ेगा तो नबे गुना एक इन कमान एक आगया न तो क्या होगा जब एक निसम की भी सम बी सम चेंज हो जाएगा यह हो जाएगा सेख ठीटा अब देखो नबे प्लस theta किस क्वाडिनेट में सेकेंड में सेकेंड में साइन कॉसेक प्लस तो कॉसेक है न एक प्लस हो जाएगा इसे याद रखिएगा यहीं चीज़ हम बताने के लिए इतना मेहनत करवा रहे हैं आप लोग से समझ रहें न तो यह देखो साइन एक सवसी साइन एक सवसी माइनस ठीटा क्या होगा साइन एक सवसी माइनस ठीटा कहने के मतलब क्या साइन एक सवसी माइनस ठीटा का आप क्या लिख सकते हो हमको तो नबे इंटू एन पर तोड़ना है तो एक सवसी के बतले क्या लिख सकते है नबे गुना दो इस फ इनि में सम संग सम रहेगा तो क्या होगा जब एंक मान सम होगा तो चेंज नहीं कोडमितियनाइंट पर साइन का सैन ही होगा साइन ठीटा ही होगा इस कंसित मनतलब है barsण ठीटा ही होगा ठीके इस कव हम तोड़कर करके लिखें यppa sus हम यह लिखेंगे नहीं अब आगे जो बताएंगे डारेट हम समझ जाएंगे कि एक्सवासी का मतलब है 90 गुना 2 समझ जाएंगे ना तो देखो सबрах रहेँ चेंघ अब समरागा तो सामराagt टो ठागता है तो साइन है ठालब एक प्लस हो जाएगा ठीक है अगला देखेंगे इसको अठा जेते हैं बस यह तो समझाने के लिए लिखे हुए थे, ठीक है, अगला देखेंगे, कॉस होला, कॉस एक्स वसी, कॉस एक्स वसी माइनस ठीटा, क्या हो जाएगा, एक्स वसी मतलब, नव्य गुना दू, दू क्या है, समसंग क्या, एक जेंज नहीं होगा, यहने लेखा और फसी होगा अब यहां प्लस लगेंगा माइनस सेकेंड कौईडनेट में Clear BS सेकेंड में साइन को सेखाली प्लस बांकी सब माइनस यह हो जाएगा माइनस अब तो आपको समझ में आई रहा हो गा 10 x 87 माइनस ठीटा यह क्या होगा एक 87 मतलब नवे गुना दू दू समसंग क्या नो चेंज यह हो जाएगा 10 ठीटा ही और प्लस होगा कि माइनस क्योंकि sin cos x एक फ्लस होगा बाकी सब तो माइनस होने वाला है तब माइनस लग जाएगा तो तीन आप है लिख सकते हैं क्या लिख सकते हैं कर्ट 1 180 माइनस ठीटा क्या हो जाएगा कर्ट 1 180 माइनस ठीटा क्षी ठीटा यह माइनस क्यों नोग माइनस क्यों 색깔र क्योंकि 2nd coordinate में x इं लिट मैं auf cos एक फ्लस होगा बाकी तो माइनस ही होगा यहाँ पर change क्यों नहीं हो है क्योंकि sum संक्या था 180 को तोड़ेंगे तो नबेगुने 2 ही मिलेगा ठीके अगला sec 180-θ क्या हो जाएगा sec theta plus की minus minus अगला मिलेगा cos 1 180-θ क्या हो जाएगा cos theta क्यों plus होगा क्योंकि sin cos 1 plus होता है बाकी सम minus type 2 में यह था उमेद करता हूँ आप लोग को समझ में आ गया होगा फ़रा चौक चेंज कर लेते हैं छोटा हो गया कि आगे देखते हैं ध्यान देजिएगा इजी है बस समाझ आएगे तो फिर कहाएं कि सर जी बहुत इजी था यह तो डाते बहुत इजी है ठीक है ना लेकिन हम आपको पूरा डिटेल में बताए हैं समझ गे ना type third में देखिए इसमें भी 12 आएगा सबसे पहले तो sign इसमें कौन कौन आएगा जब 180 से बढ़ा हो जाएगा तो sign 180 प्लस ठीटा क्या होगा sign 180 प्लस ठीटा 180 का मतलब 90 गुना 2, 90 दुन 180, n कमन क्या रहा है 2, तो 2 क्या है, सम change होगा, नहीं होगा, तो जियों का 3 हो जाएगा, अब यह देखें कि आप प्लस होगा के माइनस, एक किस क्वाइडनेट में होता है 180 प्लस ठीटा फर्स्ट और सेकेंड में तो होता नहीं, ठर्ड में आता है देख लो, तो क्या होता है 10 और कॉट रहेगा, तो प्लस होगा अब बाकी सम, माइनस, तो साइन है तो माइनस हो जाएगा, ठीज़े अगला कॉस 180 प्लस ठीटा क्या होगा कॉस 180 प्लस ठीटा 180 यानि 90 गुना दू सम है तो नहीं चेंज होगा कॉस ठीटा तो होगा, लेकिन माइनस लाएगा क्यों, क्योंकि इसमें 10 कोट सिर्फ प्लस होता है, बाकी जो आएगा उस सब धंगा जाएगा, यानि माइनस में चला जाएगा, 180 प्लस ठीटा क्या होगा 180 यानि 90 गुना दू जेओं का त्यों ही होगा, त्रिक्ण में 3 नुपात तो 10 ठीटा, प्लस होगा कि माइनस तो 10 है और 3 कोडिनेट में तो प्लस होता है, तो प्लस हो जाएगा ठीके, अगला कॉट 180 प्लस ठीटा ये क्या होगा कॉट 180 प्लस ठीटा क्या होगा 180 यानि नवे गुना दू नो चेंज, तो कॉट ठीटा प्लस होगा कि माइनस, प्लस क्योंकि 10 और कॉर्ट ही प्लस होता है बाकी सब माइनस 6 187 प्लस ठीटा क्या होगा 6 ठीटा होगा लेकिन माइनस होगा क्योंकि सिर्फ 10 और कॉर्ट प्लस होगा कॉस एक मिलेगा तो कॉस एक 187 प्लस ठीटा क्या होगा कॉस एक ठीटा होगा क्योंकि नबे इंटू एंटू सम है तो जेओं का तिमी होगा लेकिन माइनस इसमें लाइए क्योंकि टैन और कॉर्ट सिर्थर्ड में पुलस होता है यह च्छे हो गया इसमें और आएगा क्योंकि एकशोवसी पुलस ठी-ठा और gwisement उसको भी देख लिया जाए उसका क्या अंदाज है क्या कर रहाए pick wildru कि our всп cities 1970 माकि थीटा का देखेंगे 270-3 थीटा 270 नबे गुना तीन नबे टिया दूससद आधे in in a month in a month इसको तोड़ेंगे तो 90ग उना 3 होगा या या का मंद तो नोच जेंज एज़ब सॉर्ई जब सब्लेंगे 7 daughter कि ओलगने पास्थ नोच नावमयाशून तीन क्या है एक वी तीन तोब एक्पाइब ऑट इसके जोगा थ ciudad का जाएगा फैके अब देखो 270 माइनस ठीटा किस कौड्नेट में ठोड में इसमें 10 कोड़् होता है बाकि सब माइनस लगा देंगे अगला मिलेगा कोउस 270-θ, तो क्या होगा, cos 270-θ, नबे गुना 3, n का मान, वी सम, तो change होगा, तो cos का क्या हो जाएगा, sine, और third coordinate में 10 और cut होता है, ते भी क्या होगा, minus, अगला मिलेगा, 10 270-θ, तो क्या होगा, 10 270-θ, तो क्या होगा, 903, change 10 का cut ठ, और plus होगा की minus, देखो 10 और cut plus होता है, तो plus हो जाए है, और cut मिलेगा, cut 270-θ, तो क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा, 10-θ, क्योंकि 270 मतलब, 903, n का मान, वी सम, तो change होगा, तो cut से 10 होगा, plus क्यों होगा, क्योंकि third coordinate में है, अगला मिलेगा, क्योंकि इतना बता दिये, तो concept समझ में आ जाना चाहिए, आ गया होगा, लेगन फिर भी हम पूरा complete कराएगे, अब चलेंगे, third coordinate हो गया, अब हम चलेंगे type, फोर में 12 फर्मूला पढ़ेंगे, फोर में क्या है, 270 प्लस ठीटा, 360 माइनस ठीटा, तो चलिए, sin 270 प्लस ठीटा, देखो तो 270 कहने के मतलब 90 गुना 3, 3 विसम है, तो change तो होगा, तो sin, sin का क्या हो जाएगा, sin का हो जाएगा, cos ठीटा, प्लस होगा के माइनस, तो देखो, sin 270 प्लस ठीटा, 270 प्लस ठीटा, 360 माइनस ठीटा, cos और सिक रहेगा, तो प्लस, बाकि सब माइनस, यह क्या है, sin है, तो क्या हो जाएगा, minus, result को नहीं देखेंगे, यहां question को देखेंगे, क्या है, अगला, cos 270 माइनस ठीटा, क्या हो जाएगा, change तो होगा, नवे गुना तीन, तो cos का क्या हो जाएगा, sin, लेकिने चेक करेंगे, कि cos है न, cos क्या होता है, प्लस, यह प्लस हो जाएगा, अगला, 10 270 प्लस ठीटा, क्या होगा, 10 का cot, क्योंकि विसम है, और प्लस होगा क्या होगा, क्योंकि चगथा में, cos और सेक प्लस होता है, अगला, मिलेगा, सेक, 270 प्लस ठीटा, 270 है, 90 गुना 3, change होगा, यह को सेक तो होगा, लेकिन प्लस होगा, क्योंकि सेक भी, प्लस होता है, अगला, cos एक, 270 प्लस ठीटा, क्या होगा, सेक ठीटा, माननस की प्लस, माननस होगा, 270 ठा, 90 गुना 3, तो चेंज तो होगा, लेकिन cause sense होगा, क्योंकि शेनज होगा, क्योंकि विसम संदpected क्या है, माइनस क्यों होगा क्योंकि जानते हैं चोथा में दो सिर्फ कॉस और सेक प्लस बागी सब माइनस अब यह हो गया अब 360 माइनस ठीटा को भी देख लिया जाए साइन 360 माइनस ठीटा क्या होगा देखो 360 काने के मतलब 90 गुना 4 चार, 90 गोके 360, चार क्या है इन का माइन सम तरफ चेंज होगा नहीं घुणा अब प्लस होगा की माइनस था फ्र्ट क्वाइडेट में और सेक प्लस बागी माइनस देख भी वाइनस हो जाएगा अगला cos 360-θ, क्या होगा? 90-4, क्योंकि 94-360, इनका मन्चार है, यानि sum, तो change नहीं होगा लेकिन plus होगा कि minus, cos है न, cos और से 1 plus, बाकि सब minus तो 1 plus हो जाएगा अगला, 10-360-θ, क्या होगा? 10-360-θ, 90-4, change तो नहीं होगा, लेकिन plus होगा कि minus, क्यों हो? क्योंकि cos 1 plus होता है, अगला, cot, cot 360-θ, क्या हो जाएगा? यह हो जाएगा, cot ठ, change तो नहीं होगा, change क्यों नहीं होगा, गुना बे, गुना 4 plus होगा कि minus, क्योंकि देखो, दो सिर्फ प्लस बाकि minus अगला मिल रहा है, 6, 360-θ, क्या होगा? चेंज तो नहीं होगा, लेकिन plus होगा कि minus, प्लस होता है न, तब प्लस हो जाएगा अगला, cos 1, 360-θ, क्या होगा? minus cos 1, theta हो जाएगा, यह चीज तो आप लोग के यहाद हो गया होगा फिगे, यह बात समझ में आ गई, चलो, बहुत बढ़िया, अब आप लोग मुमित करता हूँ, कभी भूलोगे नहीं जब भी आप लोगा ऐसा है तो बस आपके मन में ए फिगर हो जाना चाहिए, कब क्या होता है और यह ट्रीक यादना चाहिए, कि तिरकोड मितियों पाद 90 गुना एन पलस मना ठीटा रहे, लेकिन जब एन कमान भी सम हो, चेंज हो जाता है तिरकोड मितियों पाद जब सम हो तो चेंज नहीं होता है, तो याद हो गया न, अब ऐसे ही आगे बढ़ते जाता है, जैसे मालो 360 के बाद क्या होता है, 360 पलस ठीटा निकलना होगा, तो क्या करिएगा, कुछ करना है, 360 हो क्या लिखोगे, 90 गुना चाहिए, पता है न, इन फिर मालो कॉस, 360 पलस ठीटा निकलना हो, तब क्या करोगा, 360 है, 90 गुना चाहर, तो चेंज तो नहीं होगा, अब पलस होगा कि माइनस, पलस ही हो जाएगा, तो साइन 360, अब आप आप राम से सब निकाल सकते हो, ऐसा ही 90 इसमें और जोड़ दोगे, तो 420, ऐसा ही मतलब 500 क चलते रहता है, तो में आपको यहां तक ही जुरुत पढ़ता है, लाश्टली यहां तक जो कि भी आपको बता दिया, जो बच गया उसको कर लिएगा, उमिद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा, अब आप कभी नहीं कहें कि सर हमें नहीं आता है, आप लोग के लिए म ठीक है ना कम से कम 10-12 student के पास जरूर सेर करेगे इस वीडियो को बहुत कुछ उनलों को सिखने को मिलने वाला है चलिए वीडियो कि मैं आप करते हैं मिलते हैं next वीडियो में thank you so much